हेलो नमस्कार and welcome back to my channel. Review करेंगे Bacardi Black का। वैसे सबसे पहले बता दूं, Bacardi Black मेरा बिल्कुल फेवरेट नहीं है, मेरा पसंद है Old Monk या Captain Morgan, ये लास्ट चॉइस होता है। लेकिन अभी क्या है, झारखंड में जो लिकर शॉप के लिए जो नियम कानून जो भी झारखंड गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया है वो इतना बेकार है कि आपको अपने पसंद का कोई भी लिकर मिलता नहीं है। तो अभी इस ठंड के मौसम में there is no dark rum available in Ranchi. तो किसी एक लिकर शॉप पे मुझे बस ये अवेलेबल था फुल बॉटल में, तो मैंने ये एक परचेज़ किया है। बाकी और कोई रम अवेलेबल ही नहीं है Dark Rum, और ये भी हर लिकर शॉप पे अवेलेबल नहीं है, इतना बुरा हाल है। तो गवर्नमेंट को देखना चाहिए, मतलब ठीक है आप टैक्स कमाते हैं बहुत, बाकी सब स्टेट से ज़्यादा रेट रखते हैं अपने यहाँ लिकर में, कम से कम वैरायटी तो कंज्यूमर को अवेलेबल होने दीजिए। Bacardi is famous for its white rum, बहुत ही लीजेंडरी ब्रांड है। Bacardi वाइट रम की अपनी एक हिस्ट्री है, बट ये Black Rum Bacardi ने कब लॉन्च किया I don't know. India में ये कॉम्पीट करता है huge huge popular Old Monk और फिर Captain Morgan के साथ। Old Monk की पॉपुलैरिटी कैसी है ये बताने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद Captain Morgan भी बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है इंडिया में। और Bacardi Black की अगर बात करें तो ये कॉम्परेटिवली एक न्यू एंट्रेंट है और कंपटीशन देता है। इसके पास प्लस पॉइंट क्या है, ये एक इंटरनेशनल ब्रांड है, Bacardi is a huge brand, और इसका एक ब्रांड इमेज है, एक डिफरेंट टाइप की फ़ैन फॉलोइंग है Bacardi की भी, ठीक है। मेरा अगर पर्सनल ओपिनियन की बात करेंगे तो तो there is no match of Old Monk. Number two choice is Captain Morgan, और Bacardi हमेशा से मेरा नंबर थ्री चॉइस ही रहा है। हालांकि रिव्यू के पहले ये रिवेल करना is not good, but but मेरे सामने अगर Old Monk पड़ा हो या Captain Morgan पड़ा हो तो मैं कभी भी Bacardi Black को uh, तवज्जो नहीं देता हूँ उन दोनों के सामने, ये फैक्ट है। तो, तो इस नोट को यहीं पे स्टॉप करते हैं, स्टार्ट करते हैं Bacardi Black का रिव्यू। ऑनेस्टली चेक करने की कोशिश करेंगे कि वो क्या ऐसी बात है जिसके चलते कि ये Captain Morgan या फिर Old Monk को सरपास नहीं कर पाता है। इतना ह्यूज ब्रांड फॉलोइंग और वर्ल्ड वाइड इतना रिनाउंड ब्रांड होने के बाद भी इंडियन ब्रांड से कॉम्पीट नहीं कर पाता है। तो छोटा सा पेग बनाते हैं इसको।
अच्छा, रम में क्या है, रम का जो मेन इंग्रेडिएंट्स होता है वही होता है मोलासिस। तो अब मोलासिस क्या है, इट्स uh, बहुत सस्ता है इंडिया में, बहुत ज़्यादा शुगर केन इंडिया में होता है, one of the largest producer of sugar cane है, तो similarly one of the largest producer of molasses भी होगा इंडिया। यहाँ तो विस्की भी मोलासिस से बनती है। तो Old Monk rum very famous, pure molasses का रम, सिमिलरली फिर Captain Morgan. और अगर Bacardi Black की बात करेंगे, प्योर मोलासिस। अच्छा, Bacardi Black का क्या है, जो इंटरनेशनल वेरिएंट आता है जो पूरे वर्ल्ड में बिकता है, that is different. India में जो Bacardi इन्होंने जो लॉन्च किया है विथ रिड्यूस्ड प्राइस, तो ये क्या है कि ये हंड्रेड परसेंट Indian Rum है आज, इसको इसका इसका brand name Bacardi is international, बाकी ये भी आप Indian Rum ही कंसिडर कर सकते हैं। तो there is no difference in ingredients अगर कंपेयर करें तो, लाइक Old Monk या Captain Morgan और Bacardi ऑलमोस्ट सिमिलर इंग्रेडिएंट्स है, not similar, it's exactly same ingredients. बाकी फिर उसकी ब्लेंडिंग और मैच्योर जो किया जाता है उसमें जो फ़र्क आएगा वो एक फ़र्क है। बात सबसे पहले कलर की, बहुत ही डार्क शानदार कैरामल कलर, आर्टिफिशियल कलर इसमें ऐड किया जाता है 150A, तो बहुत ही शानदार कलर है जो एक Dark Rum में होना चाहिए। उसके बाद एज़ यूजुअल रम की कंसिस्टेंसी जो है वो बहुत ही लाइट होती है, तो बिल्कुल वैसा ही कंसिस्टेंसी है, यही सेम कंसिस्टेंसी आपको Old Monk में भी मिलता है। चलिए स्मेल देख करके देखते हैं। स्मेल में डेफिनेटली ये थोड़ा सा लाइट ऑन नोज़ है as compare to Old Monk, और बहुत हल्का सा फेंट सा वुड का एक स्मेल आ रहा है, बहुत मामूली सा वनीला जो कि बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है Old Monk में, बस इसमें एकदम ज़रा सा एक हिंट है और कुछ नहीं। और बाकी जो मोलेसेस के स्पिरिट का जो एक स्मेल होता है it is there, but वो भभका टाइप का नहीं है, that is वो अच्छी चीज़ है। चलिए सीधा टेस्ट करते हैं। काफ़ी स्वीट है, बहुत हल्का सा एक वनीला का एसेंस टाइप का फील हो रहा है, वुडी ज़रूर महसूस होता है।
थोड़ा सा स्पाइसी है, लेकिन जो अच्छी चीज़ नहीं लग रही है मुझे, थोड़ा सा एक मेडिसिन के टाइप का, दवा के जैसा एक स्मेल मिलता है, तो वो एक बहुत अच्छा नहीं लगता है। स्मेल में भी हल्का वो मेडिसिन वाला स्मेल तो है ही। स्वीट है, वुड का अच्छा स्मेल आता है इसमें, स्पाइसी नोट्स है, बहुत हल्का सा एक वनीला का नोट आता है और थोड़ा सा मेडिसिनल टेस्ट है। चलिए, रम है तो एक बार पानी मिला करके टेस्टिंग तो बनता है, तो वो भी देखते हैं। बहुत ज़्यादा चेंज कुछ नहीं है पानी मिलाने के बाद स्मेल में, ऑलमोस्ट सिमिलर ही स्मेल कर रहा है। थोड़ा सा मोलासिस का जो स्मेल होता है स्पिरिट का, वो थोड़ा सा बढ़ जाता है एक्चुअली, और जो वुड का जो एक फ्रेगरेंस आ रहा था वो थोड़ा सा प्रेस हो गया है। बाकी मेडिसिनल स्मेल जो था वो अभी भी एज it is है। चलिए टेस्ट करते हैं पानी के साथ। ये नेट में जितना अच्छा टेस्ट कर रहा था, पानी मिलाने के बाद उतना ही ज़्यादा ख़राब इसका टेस्ट हो गया है। ये बिल्कुल पानी मिला करके पीने के लायक ही नहीं है। बस ऐसा ही लग रहा है कि कोई कप सिरप या कुछ उस टाइप की चीज़ आप पानी में मिलाए हैं और पी रहे हैं, और पता नहीं क्यों वो ख़राब टेस्ट, ज़रा कोई अच्छा टेस्ट रहे और उसका लिंगरिंग इफ़ेक्ट रहे काफ़ी समय तक आपके मुंह का जायका को अच्छा कर रखे तो बहुत अच्छा लगता है। और अगर यही चीज़ अगर कुछ ख़राब टेस्ट के साथ होगा तो वो तो पथेटिक हो जाता है। तो ये कुछ वैसे ही है, पानी मिला के आप पीते जैसे मुंह का टेस्ट वो जा ही नहीं रहा है और वो बहुत बेकार टेस्ट है। जो एक स्पाइसी नोट्स आ रहा था नेट पे, वो पानी मिलाने के बाद गायब है और बिल्कुल ये एक एकदम स्पिरिट में कुछ दवा मिक्स करके और पानी मिला करके बिल्कुल उस टाइप का टेस्ट। स्मेल में भी मतलब वो स्पिरिट वाला स्मेल काफ़ी बढ़ गया है।
बिल्कुल पानी मिला के पीने के लायक नहीं है। आप अगर इसको पीना चाहते हैं तो आपको नेट पीना पड़ेगा, पानी मिला करके आप इसको पी ही नहीं सकते हैं, या फिर आप कोक या कोई कोल्ड ड्रिंक्स मिक्स करके आप जस्ट उसका मज़ा लेंगे और नशे के लिए पिएंगे तो वैसा किया जा सकता है। तो जैसा मैंने स्टार्ट में कहा था कि number one is Old Monk, number two is Captain Morgan, और ये हमेशा मेरा नंबर थर्ड प्रेफरेंस पे रहता है। तो उसका मेन यही रीज़न है, ज़्यादातर लोग हमेशा नेट तो पीते नहीं हैं, पानी मिला के पीते हैं, और पानी मिलाने के इसका टेस्ट इतना ख़राब हो जाता है कि आप कभी इसको इंजॉय नहीं कर पाएंगे। मतलब आप ऐसे समझिए वन टू टेन पे अगर नेट पी करके इसको हम वन टू टेन पे कुछ सेवन एंड हाफ और एट पॉइंट दे दें अगर, तो पानी मिलाने के बाद मैं इसको तीन पॉइंट दूंगा। इतना ज़्यादा डिफरेंस है, पानी मिला के पूरा स्पॉइल हो जाता है टेस्ट इसका। तो ये था बहुत ही ऑनेस्ट और quick review of Bacardi Black. I hope video आपको पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में, रिव्यूज़ में। तब तक take very good care of yourself. Bye bye.